अब भाई की भी कहानी अलग हो जाती है, जब तक शादी नहीं हुई है भाई की ना तब तक होता है, लेकिन शादी के बाद कहानी अलग हो जाती है। जय श्री राम। दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू कहीं से भी हो, लेकिन मुझको पता नहीं है कि ये कहाँ तक जाने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में जो भी बात मेरे दिमाग में आएगी मैं वो सारी बात आप लोगों के साथ करने वाला हूँ। प्लीज़ अगर आप में से किसी को मेरी बातें बुरी लगती हैं तो मैं आपसे पहले ही हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन जो बात भी होने वाली है मैं सारी बातें सच रखने वाला हूँ। और इस वीडियो में मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट कर सकूँ कि आप यूट्यूब पे आके अच्छे से काम कर सको। देखो, शुरुआत मैं करता हूँ सबसे पहले कि मेरा नेचर कैसा है या कैसा था। तो मैं आज से दो तीन साल पहले बहुत ज़्यादा शाई नेचर का था। आज भी थोड़ा बहुत शाइनेस है मेरे अंदर, लेकिन कुछ हद तक यूट्यूब पे काम करने के बाद मैं बोल्ड हो गया हूँ। पहले मैं बहुत शाइनेस था, मतलब किसी को भी कभी नो नहीं कह पाता था। अगर कोई किसी भी काम के लिए मुझको बोलता था तो मैं बोल देता था हाँ। लेकिन एक कहावत है कि आप लोगों को ना बोलना सीखें, और मैंने कभी किसी को ना नहीं किया। यही एक कारण है कि मेरा लोगों ने भरपूर फ़ायदा उठाया और आज मेरे साथ कोई भी नहीं है। आज की डेट में अगर मैं अपने फ्रेंड्स में से आपको नाम गिनाऊं कि कितने मेरे फ्रेंड्स हैं, तो नाम मैं सिंपली गिना सकता हूं। आज की डेट में मेरा सिर्फ एक फ्रेंड है, और वो भी ऐसा है कि वो भी बिज़ी रहता है। कई बार मैं उसको फ़ोन लगाता हूँ तो नहीं उठा पाता है क्योंकि वो अपनी लाइफ में बिज़ी है। तो भाई यूट्यूब पे अगर आप काम कर रहे हो या फिर करना चाह रहे हो और लगता है कि यार शर्म के मारे आप कैसे काम करोगे कि दोस्त क्या बोलेंगे, पड़ोसी क्या बोलेगा, परिवार वाले क्या बोलेंगे, शर्म आता है आपको। शॉर्ट में अगर बात की जाए कि शर्म आता है, तो भाई आपका कोई भी मदद करने वाला नहीं है। दोस्त आपको आके खाने के लिए नहीं देगा, आपके फूफा, आपके मौसा, आपके चाचा, आपके बड़े पापा, कोई खाने को नहीं देगा। आप काम करोगे, आपको पैसे आएंगे तो ही आप खाओगे। एट द एंड आप खुद की मदद कर सकते हो, आपके अलावा आपके माँ बाप आपके साथ हमेशा रहेंगे, उनके अलावा कोई आपके साथ नहीं रहेगा। फूफा जी आपको ज्ञान देते हैं, मौसा जी आपको ज्ञान देते हैं, चाचा जी, बड़े पापा जी, आपको सब कोई ज्ञान देगा कि यार वो हर बार आके बोलें कि यार ये कर लो, यूट्यूब मत करो, या यूट्यूब करो ये मत करो, आप इंजीनियर बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ, डांसर बन जाओ, क्रिकेटर बन जाओ। भाई मैं क्यों बनूँ यार? मेरे से भी कई लोग बोलते थे आके, मतलब मेरे भी परिवार में वही फूफा, ताई जी, ताऊ जी जितने भी लोग रहते हैं वो सभी के साथ, हमारे इंडियन के साथ, सारे के साथ यही कहानी कि भाई यूट्यूब मत करो, ये चीज़ कर लो, ये चीज़ मत करो, वो चीज़ कर लो। तो मैं यही बोलता था कि देखो भाई, मैं बोलता था कि देखो चाचा या पापा या मतलब सॉरी पापा नहीं, चाचा या ताऊ जी जितने भी लोग हैं, मैं बोलता था यार आपके भी बच्चे हैं। मतलब मैं मम्मी से बोलता था अपने कि मम्मी उनके भी बच्चे हैं, वो जो काम मेरे को करने के लिए बोल रहे हैं, भाई अपने बच्चों को बोले करने के लिए, मेरे मेरे को क्यों बोल रहे हैं ना वो, मैं मुझको पता है कि मुझको क्या करना है। भाई आपने शादी की हो, आपके भी बच्चे हैं, आप अपने बच्चे को बोलो, मुझको बोलने का आपको कोई हक ही नहीं है। मेरे पास अपना दिमाग है, मुझको जो करना होगा मैं करूँगा। और अच्छा हुआ अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ कि मैंने अपने मन की सुनी और आज मैं यूट्यूब पे हूँ। लेकिन अगर मैं उनके मन का सुन लेता तो आज खुद तो वो अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं और मैं, मुझको भी वही स्ट्रगल करना पड़ता है। अपनी जॉब से मैं खुश भी नहीं होता। आज एक कमरे में बैठ के मैं दिन भर बढ़िया घर से बैठ के पैसे कमाता हूँ और ये सब मैं कैसे कर पाया? क्योंकि मैंने खुद पे विश्वास रखा और जो मैं चाहता था वही मैंने किया। लेकिन वहीं अगर मैं उनकी सुन लेता तो क्या होता? अभी जब मैं स्कूल में था तो मैं, मेरा एक फ्रेंड था स्कूल पे, हम लोग बहुत समय तक एक साथ पढ़े और बहुत समय तक एक साथ रहे भी, लेकिन आज की डेट में हम लोग की दोस्ती उतनी ज़्यादा क्लोज नहीं है। हम लोग फिफ्थ क्लास से लेके पूरी इंजीनियरिंग तक एक साथ पढ़े हैं और आज मैं ये बात ऑन कैमरा बोल रहा हूँ, पता नहीं वो वीडियो देखेगा कि नहीं देखेगा, आज हमारे बीच में ज़्यादा दोस्ती नहीं रही। मतलब ज़्यादा क्या, दोस्ती के नाम पे बात ही नहीं होती है, बात ही नहीं होती है। अभी मेरा घर और उसके घर की दूरी मुश्किल से दो किलोमीटर है और पाँच महीने छः महीने बीत जाते हैं, हम लोग बात नहीं करते हैं। तो ये स्थिति है। तब जब मैं उसके लिए बहुत कुछ करता था यार, मतलब मैं अपने घर का काम छोड़ के उसके घर का काम करता था, खुद के घर का काम छोड़ के अपनी मम्मी को डांट देता था और जाके वो लोग का काम करता था। लेकिन आज मुझको क्या मिला? कुछ नहीं मिला। जो आपकी वैल्यू नहीं करते ना, उनका अगर आप काम करोगे तो वो कभी भी आपकी वैल्यू नहीं करेंगे और वही मेरे साथ हुआ। कोई आपकी कदर नहीं करेगा यार जब तक आप खुद की कदर नहीं करोगे। मैं उसके लिए हमेशा अपने आप को अवेलेबल रखा। अब आप ये मत सोचिएगा कि मैं भड़ास निकाल रहा हूँ, नहीं, सच बात बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं शाई नेचर के और उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो मैं यही सोच रहा हूँ और बता रहा हूँ आपको कि प्लीज़ अगर आप भी ऐसे हैं तो आप अपना इस्तेमाल मत होने दीजिए। तो मैं हमेशा उसके लिए अवेलेबल रहता था, खुद खाना से उठ उठ के यार, खाना छोड़ छोड़ के मैं जाके उसका काम करता था। और आज उसको ये लगता है कि मैंने उसकी हेल्प नहीं किया या अब मैं उसका साथ नहीं दे रहा हूँ, लेकिन सीधी बात यह है कि वो मेरा साथ नहीं दे रहा है। मैं यूट्यूब पे जब से आया हूँ तो हम लोग की दोस्ती बहुत कम हो गई है। वो पूरी तरह से मुझसे बात करना कर दिया है बंद। तो आप अपनी वैल्यू खुद ही कम कर सकते हो और आप अपनी वैल्यू खुद ही बढ़ा सकते हो। मेरी मम्मी बोलती थी अक्सर, आपके साथ भी ये सारी चीज़ें होती होंगी यार, देखो जैसा मेरा जीवन है वैसा हम सभी का जीवन है। मेरी मम्मी हमेशा बोलती थी कि देखो जो जैसा करता है करने दो, लेकिन तुम अपना धर्म कभी मत छोड़ना। लेकिन इस धर्म के चक्कर में अपनी तो बैंड बजती है ना, मतलब आप अपना अगर लॉस करके दूसरे के लिए काम करोगे, भाई अभी आ चुका है कलयुग। देखो हेल्प उसी की करना चाहिए ना जो हेल्प के लायक हो, जो वाकई में जिसको ज़रूरत हो हेल्प की। अगर वो खुद कोई काम नहीं करेगा और आपको बोलेगा कि यार मेरा ये काम कर दे या यहाँ चल वहाँ चल, तो ये कहाँ तक सही है? बिल्कुल भी सही नहीं है। और ऐसे लोग फिर आपका फ़ायदा उठाने लगते हैं। तो कभी भी अपना फ़ायदा किसी को मत उठाने दीजिए यार, आप अपनी वैल्यू कीजिए। आपको कुछ नहीं आता है कोई बात नहीं, कभी भी अपने आप को किसी के सामने नीचा मत समझिए, क्योंकि जब आप खुद को नीचा समझेंगे ना तो दूसरा आपको क्या समझेगा, क्योंकि आप ही जब अपनी वैल्यू नहीं कर रहे हो तो दूसरा तो आपकी वैल्यू वैसे ही नहीं करने वाला है।
आज यूट्यूब पे कई लोग काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको शर्म आती है। भाई शर्म करोगे तो कैसे काम चलेगा यार। आप आज शर्म कर रहे हो, कल शर्म करते रहोगे, आगे तक अगर ऐसे ही शर्म करते रहोगे तो फिर तो आप कभी काम ही नहीं कर पाओगे पड़ोसियों के चक्कर में। जबकि पड़ोसी आपकी कभी भी कोई मदद नहीं करते। क्या मदद करेंगे यार, आपको खाने के लिए तो वो देंगे नहीं, आप खुद ही कमाओगे और तभी आपको खाना मिलेगा। आपके फादर आपको कमा के दे सकते हैं, आपकी मदर आपको कमा के दे सकती हैं, इनके अलावा कोई भी आपको नहीं करेगा, कोई भी आपको दे ही नहीं सकता। चाचा को ले लीजिए, फूफा को ले लीजिए, मौसा को ले लीजिए, सब ज्ञान देते हैं सबको। भाई आप यही बोलो कि भाई सीधी बात है, देखो आप अपने बच्चों को कराओ जो कराना है, हमको अपना बुद्धि है, हमको जो करना है करने दो। ये बात मैंने भी अपने दिमाग में सोची, ये सच बात है, बोल तो हम लोग नहीं पाते हैं क्योंकि वो वाकई में हमसे बड़े रहते हैं, लेकिन मन में बहुत सारी बातें रहती हैं। तो ये सारी बातें हम लोग किसी से कह नहीं पाते हैं, या फिर हमको कभी-कभी लगने लगता है कि यार इतनी घटिया सोच है मेरी। मतलब मैं भी ऐसा सोचता था जैसे किसी के लिए भी, अपने फैमिली मेम्बर के लिए, कि ऐसी सोच रखता हूँ यार, मतलब मैं अपने मौसा को ऐसे बोलूँ कि मौसा अपने बच्चों को आप ये करवाओ, मैं अपने ताया जी को ऐसे बोलूँ कि ताया जी आप अपने बच्चों को ऐसा करवाइए, लेकिन क्या करूँ, मैं मजबूर था। तो ये सारी बातें मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे इसलिए बताता हूँ कि भाई ये सब बात सब कोई सोचता है, सिर्फ मैं ही नहीं सोचता हूँ या आप ही नहीं सोचते हो, हर कोई सोचता है, लेकिन कोई बताता नहीं है। लेकिन अगर कोई बता देगा तो हमको फिर दिमाग में मिलती है शांति। तो शांति से रहिए, शांति से काम कीजिए और अपने शाइनेस को दूर रखिए। आप यूट्यूब पे काम कीजिए या जहाँ कहीं भी अगर आप लाइफ में हैं वहाँ कहीं भी काम कीजिए। अरे मैं तो बोलता हूँ अगर आपको जूता साफ करने का भी काम पसंद आ रहा है ना, कीजिए, कोई शर्म नहीं है भाई काम में, हर काम अच्छा है अपनी जगह, बस आप खुशी, खुशी मेन है। जब तक आप खुश नहीं रहेंगे तो फिर आप लाखों कमा ले, करोड़ों कमा ले, कोई वैल्यू नहीं है। आज के समय में कोरोना के बाद आप देखिए, पैसे होने के बाद भी आदमी आदमी को नहीं बचा पाया। जो खुश है वो खुश है, और कितना भी कोई पैसा कमा लिया तो क्या जीवन बचा लिया? नहीं बचा पाया। एट द एंड आपको खुश रहना है। जब तक आपने खुशी नहीं कमाई तब तक आपने इस जीवन में कुछ भी नहीं कमाया। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, और इस वीडियो के एंड में आपसे यही बोलूँगा कि कभी भी दोस्त शर्माना नहीं है। देखो मेरे सारे व्यूवर्स हो सकता है मुझसे छोटे हों बड़े हों, अठारह साल के, बीस साल के, पंद्रह साल के, दस साल के भी हो सकते हैं व्यूवर्स, या हो सकता है तीस के ऊपर भी हों। तो हमको कई बार देखिए कम एज रहती है या ज़्यादा एज रहती है, दोनों में एक ही बात होती है। कम एज में यार शर्म आ रही है, कैसे काम करूं, मेरे दोस्त क्या बोलेंगे, पड़ोसी क्या बोलेंगे। ज़्यादा एज हो गई तीस की पैंतीस की, यार अब मैं शुरू करूंगा, पड़ोसी क्या बोलेंगे, मेरे सारे दोस्त क्या बोलेंगे। तो भाई जो बोल रहे हैं ना उसको बोलने दो, कुछ मत करो यार। सिर्फ देखो, सिर्फ आपको अपनी लाइफ में किससे मतलब होना चाहिए, आपकी मदर, आपके फादर, आपका सिस्टर, आपका ब्रदर, बस आप खुद से मतलब रखो। इनके अलावा यकीन मानो, आज मैं अपने जीवन का पूरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। आज मैं अपने मम्मी पापा को भी बता बता के थक गया हूँ यार, बहुत बताया हूँ कि पापा देखो आज का समय ऐसा है ना कि कोई किसी की भी हेल्प नहीं करता, लेकिन नहीं सुनते हैं यार वो लोग। तो कहने का मतलब ये है कि समझो, बातों को समझो, कोई किसी की हेल्प नहीं करेगा आज की डेट में, सिर्फ आपको अपनी हेल्प करना पड़ेगा। आपके फादर, आपकी मदर, आपकी सिस्टर, आपका भाई ही आपको कर सकता है, इनके अलावा कोई, कोई नहीं करने वाला। अब भाई की भी कहानी अलग हो जाती है, जब तक शादी नहीं हुई है भाई की ना तब तक होता है, लेकिन शादी के बाद कहानी अलग हो जाती है। ठीक है जी, इस वीडियो के लिए इतना ही। प्लीज़ अगर मेरी बात आपको कोई बुरी लगी हो तो माफ़ कीजिएगा, और जो भाई के बारे में भी मैंने जो बात किया ये सबके साथ होनी है कहानी, आपके साथ भी होनी है, मेरे साथ भी होनी है। प्लीज़ किसी बात को दिल से मत लगाइएगा। बस इस वीडियो में आपको मोटिवेट करने की कोशिश किया, नथिंग मोर। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक दीजिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं। सीताराम।